कैमेरा मिल चुका है किस चीज की पिक्चर ले रहा हूँ? चाय की फोटो निकाली जा रही है आज असलाम लेकूम एवर्यवन कैसे आप सब लोग उमीदे कि आप सब लोग ठीक होंगे? क्या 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 होंगे? अब ही मैं खड़ी में हूँ आट साइन डिजाइन डिपार्टमेंट में फोटोग्राफिक लास है हमारी और अब ही मेरे पीछे आप लोग को कोई दिखना ही रहा होगा यह पीछे खड़े में फोटो निकाल रहे हैं और जिस ग्रूप में मैं हूँ उसके सारे बंदे बता नहीं कहा चले गए एक निमाज पर चला गया है एक सामने कहीं पर जाके ना फोटो निकाल रहा है और दो ने तो फोटो निकाल दी है बाकी मैं हूँ और दो बंदे बच्चे हैं हम अभी फोटो निकालेंगे मैं उसायमेंट मिलती है दोज फोटों निकालने का other यह राह सांदे आ रहा है यह बंदा है मेरे ग्रुफ का अभी फोटो निकालने के आप अब मेरी भारी आएगी फिर मैं फोटोस मिकालूंगी लो आया ही नहीं चला गया यह जा रहा है पता नहीं पीज से पिक्चर नुकालने जी आज में मुझूद हूँ इसे नहीं बूलते है यह आप किस चीज की पिक्चर ले रहे हूँ इस पेट्रल के लूँ है इस पेट्रल के लूँ है इनको साधा शोग हो रहा है विलोग में आने का मैं यह भी रिकॉइड करूँगी कि तुम मेरी कोल रिंग पी गए जूटी कर दी इसने इसने के रिकॉड़ जाओ अब पता नहीं मैं दूर तो जारी हूँ यह पता नहीं क्या करेगा क्या करोगे क्या करोगे क्या यार में रिकॉल्डिंग पी गया शरम ही नहीं है इनको तो फाइनली मुझे जो है ना कैमेरा मिल चुका है और अभी मैं पिक्टरस निकालूगी मेरी बारी आ गई है तो बस चलते हैं फिर अंदर चलते हैं चाई की फोटो निकाली जा रही है आज So guys, scene ये है कि पहले हम आगे ग्लास में बैठते हैं और टीचर हमें लेक्चर देता है कि फोटोग्राफि क्या होती है उसके कितने किसिम होते हैं और फिर हमें एसाइमेंट दी जाती है बेड़ी पैसिस पे कि आज हमें क्या करना ए किस तरह की तसमीर निकलनी है और फिर हम groups में divide हो जाते हैं एक group में 4 बंदे 5 बंदे फिर इस तरह से 2-3 group बन जाते हैं और हर group को अलग-अलग camera दी जाती है और फिर हम वो camera लेके अपने group के साथ पिक्टरस लेने निकल जाते हैं फिर ग्रूप में हम बारी बारी एक दूसरे को कैमरा देते हैं और पिक्चर निकालना शुरू कर देते हैं फिर जब हमारी पिक्चर निकल जाती है तो हम क्लास में वापस जाते हैं और अपनी पिक्चर को लैप्टोप में सब्मेट करवाते हैं इस तरह सारे students अपनी पिक्चर लैपटप में submit करवाते हैं और जब सबकी picture submit हो जाती हैं तो फिर वरी पिक्चर प्रोजचेटर पर display की जाती है और बारी बारी सब को आके प्रेजेंटिशन दीनी होती है कि जो उन्होंने picture निकाली है तो वो क्या सोच के निकाली है, किस तरहां से निकाली है और फिर हमें टीचर बताता है कि हमारी पिक्चर में क्या मिस्टेक है तो बस इससे हम यही सीखते हैं कि हमें अगली बार अपने पिक्चर को कैसे इंप्रूव करना चाहिए किस तरह प।टिर निहाँआनी चाहिए और पिर जब सब की पिक्टर और प्रेजंटेशन अब पूरी हो जाती है तो फिर क्लास कहत हो जाती है और पहर हम अपने घार्ध हैं। तो बस आज की वीडियो यहीं तक थी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्यार रखियेगा, और अगर आपको कोई कुस्टिन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, पर वीडियो खतम करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीचेगा, ताके मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके, थैंक्यू, अलाफेज तीन दफ़ा किर गए, प्योरी अबजन, क्यों किरते हों बार बार, आया मैं पीछे जाओंगी, यह से करके मार दूँगी तुम्हें अब जाओ, यह गलाथ हो गया अब शर्माना है, शर्माते नहीं है, साप ने तो काटा है, मैंने तोरी काटा है आपको अब नहीं बाइज के बारे है, अब आप करेंगी खाँ आगे